Hello everyone, I am Pramod from Indian English Grammar. So guys, Indian English Grammar के चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है आपका। और आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ कैन के सभी प्रकार के यूज़, मतलब कैन के प्रयोग कहाँ कहाँ होते हैं, चाहे आप किसी क्लास में पढ़ाई कर रहे हो या किसी competition में पढ़ाई कर रहे हो, हर तरह के यूज़ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। और आज के बाद आपको इस कैन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं रह जाएगी, ठीक है। तो ध्यान से वीडियो को देखें और सब कुछ बिल्कुल आसानी से सीखें, राइट। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कैन जो है अगर वर्ब होता है तो उसका हिंदी होता है सकना, सामर्थ्य होना या फिर योग्य होना, ठीक है। और कैन नाउन की तरह अगर है तो उसका हिंदी जो होता है वो डिब्बा होता है, बाल्टी होती है, ठीक है। तो हम इसको क्लियर कर चुके हैं, तो आगे हम ये जान लें कि इसको हम चार प्रकार के अलावा और भी किसी भी तरह से नहीं यूज़ करते हैं, ठीक है। या केवल चार यूज आप अच्छे ढंग से जान जाइए, इसके अलावा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। ये चारों यूज आप ध्यान से देखेंगे। चारों यूज में सबसे पहले आप यूज ये देखें कि पहले यूज में हम हैबिट हो या नेचर हो तो उसके दौरान जो है हम कैन का यूज करते हैं। जैसे आदत हो या स्वभाव हो किसी व्यक्ति का या फिर किसी जानवर का, तो उसके दौरान हम कैन का प्रयोग करते हैं ऐसी मीनिंग आने पर, ठीक है। और थियोरेटिकल पॉसिबिलिटी अगर है, जैसे सैद्धांतिक संभावना, कोई चीज़ें सिद्धांत पर चलती हैं तो उसके दौरान भी जो है हम कैन का प्रयोग जो है सकना या समर्थ होना के लिए यूज करते हैं, ठीक है। आगे ये आपका थर्ड वाला है परमिशन के लिए, परमिशन देने या लेने के लिए यूज करते हैं हम, लेकिन उसका एग्जाम्पल के दौरान और भी अच्छे ढंग से हम आपको समझाएंगे। तो अनुमति या आज्ञा जिसे हम कह सकते हैं, परमिशन का मतलब होता है, ठीक। और पावर का मतलब होता है शक्ति या योग्यता या फिर क्षमता, ठीक है ना। तो ये चार तरह से हम जो है कैन का यूज करते हैं, ठीक। तो आइए एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं और सबसे पहले एग्जाम्पल को हम देख लेते हैं कि हैबिट और नेचर के हिसाब से हम कैन का यूज कैसे करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ देखेंगे आप हैबिट एंड नेचर के हिसाब से सबसे पहला सेंटेंस है कि हम हैबिट को पहले देखेंगे, ठीक है ना, कि Raju can make a mistake, he can deceive us, Shyam can smoke here. मतलब राजू मिस्टेक कर सकता है, यह राजू की आदत है, ठीक है। ही कैन डिसीव अस, वह हमें धोखा दे सकता है, यह उसकी जो है आदत है, ठीक है। श्याम कैन स्मोक हियर, मतलब श्याम यहाँ पे सिगरेट पी सकता है, यह उसकी आदत है। बात समझ में आई कि नहीं? तो यह उसकी आदत है, किसी व्यक्ति की या फिर किसी जानवर की आदत है और उसके लिए हम कैन का प्रयोग सकना सकने के लिए कर सकते हैं, ठीक है ना। अब नेचर की बात करें, मतलब स्वभाव, स्वभाव का मतलब जैसे सेंटेंस यहाँ पे हो गया आपका कि Raju can not abuse, Raju गाली नहीं दे सकता है, मतलब राजू का स्वभाव ऐसा नहीं कि वह गाली दे, ठीक है। अगला है कि goat can not harm anyone, मतलब बकरी किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकती है, तो यह क्या है, बकरी का क्या है, नेचर है, मतलब कि स्वभाव है, राइट।
और अगला सेंटेंस है कि dogs can attack on rat any time, मतलब कि जो कुत्ता है या जो कुत्ते होते हैं वो रैट पर किसी भी समय अटैक कर सकते हैं, मतलब यह कुत्तों का नेचर है, ठीक है ना, स्वभाव है उनका, ठीक है। तो इसके अलावा आपको और कहीं पे कैन की यूज़ नहीं करनी है। सेकेंड आते हैं हमारा थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटीज़ में, ठीक है ना। थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटीज़ में आपको तीन एग्जाम्पल मैं लेकर आया हूँ और इससे आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहला है कि everyone can make a mistake, मतलब सभी लोग मिस्टेक कर सकते हैं। यह एक सिद्धांत है, मतलब एक नेचुरल क्वालिटी है कि सभी लोग मिस्टेक कर सकते हैं, तो वहाँ पे भी कैन का यूज़ करेंगे। जैसे इलेक्ट्रिसिटी कैन बी डेंजरस, बिजली जो है यह खतरनाक हो सकती है, तो यह भी एक सिद्धांत पे चलती है, इसलिए यहाँ पे भी कैन का प्रयोग हम कर रहे हैं। अगला है आपका petrol can not be use as L P G, petrol को हम एल पी जी की तरह नहीं प्रयोग करते हैं, राइट, या नहीं प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी हमने कैन का प्रयोग कर लिया। यह थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी गाइस, याद रखना कि इसके अलावा आपको कहीं भी कैन के प्रयोग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट। आगे आ जाते हैं परमिशन पर। यह पॉइंट पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है कि गाइस परमिशन का मतलब अनुमति देना या लेना। तो इसमें पहले में सेंटेंस देखो कि you can come now, तुम अभी आ सकते हो। मतलब जैसे उसने कुछ समय पहले हमसे पूछा था कि क्या मैं आ सकता हूँ, तो हमने अब उसको अनुमति दे दिया कि हाँ you can come now, हाँ तुम अब आ सकते हो। इसमें भी वैसे ही है, जैसे लग रहा है इसने पूछा था कि क्या मैं यहाँ पे बैठ सकता हूँ, तो अब मैंने कहा कि ये हाँ ही कैन सिट here, हाँ वह यहाँ बैठ सकता है, ठीक। यहाँ पे सेंटेंस है कि stop you can not go out, रुक जाओ तुम बाहर नहीं जा सकते हो। कहने का मतलब वो कहीं जा रहा था जिसके लिए हमने मना कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे कैन का प्रयोग कर लिया हमने। यहाँ पे भी एक है जैसे परमिशन लेने के लिए क्वेश्चन है कि can you give me your phone, क्या आप मुझे अपना फ़ोन दे सकते हैं, राइट। तो गाइज़ ये चीज़ें जो हैं ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट हैं, लेकिन परमिशन देने के लिए और लेने के लिए दोनों में हम सकना के लिए कैन की जगह मे का यूज जो करते हैं वो ज़्यादा बेहतर होता है, ठीक है। तो उसको आप क्लियर कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट इस चीज़ को नोट कर लीजिएगा, राइट। एंड लास्ट यूज मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आ जाइए चौथे में, जिसको हम कहते हैं पावर, ठीक है ना। ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट यूज है, ये भी देख लीजिए। Raju can speak English, you can solve this problem, she also can dance, he also can sing song. कहने का मतलब ये है कि Raju can speak English, Raju अंग्रेजी बोल सकता है, है ना। मतलब राजू के अंदर अंग्रेजी बोलने की क्षमता है, कैपेसिटी है, योग्यता है, मतलब एबिलिटी है उसके अंदर, या फिर वह जानता है कि अंग्रेजी कैसे बोली जाती है, समझ रहे हैं ना। तो इसका मतलब यहाँ पे भी हम कैन का प्रयोग कर सकते हैं। जब किसी व्यक्ति के अंदर कोई कार्य करने की क्षमता है, पावर है, शक्ति है, योग्यता है, मतलब कि वह जानता है कि यह कार्य कैसे किया जा सकता है, तो वहाँ पे भी हम कैन का प्रयोग करते हैं, ठीक।
एंड नेक्स्ट में भी वैसे ही आप इस बात को समझ लेना कि जैसे you can solve this problem, तुम इस समस्या को सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे भी वही बात है कि यह जानता है, तुम जो है वह जानते हो कि यह कैसे सॉल्व किया जा सकता है, है ना, या इसको सॉल्व करने की ताकत तुम्हारे अंदर है, कैपेसिटी तुम्हारे अंदर है, एबिलिटी तुम्हारे अंदर है, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी हम can का प्रयोग करेंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे शी आल्सो कैन डांस, मतलब वह भी नाच सकती है, उसके अंदर ये सारी कैपेसिटी गुण हैं जो है, है ना। We also can sing song, हम भी गाना गा सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं आपकी जो पावर है, कैपेसिटी है, ये सारी चीज़ें आपको शो कर रहे हैं, ठीक। तो गाइस ये सारा का सारा जो है यूज आप हंड्रेड परसेंट कैन का करके आप बड़े आसानी से कैन के सारे के सारे प्रयोग को क्लियर कर लिए हैं। और आज के वीडियो में बस इतना ही, लेकिन याद रखें कि इसके अलावा कैन को आपको कहीं पे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं आएगी, यह पूरा एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाइए, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, और याद रखें कि डेली पढ़ाई करने के लिए आप कंटिन्यूटी में आइए और Subscribe कर लीजिए अगर आप चाहें तो, और कंटिन्यू डेली पढ़ाई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ में, तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.